हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investing with Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट में। अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट की है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जितनी भी वीडियोज मैं अपलोड करूँ आप लोगों तक नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले पहुंच जाए। और अगर आप बैंक निफ्टी, निफ्टी, फिन निफ्टी के अंदर ट्रेडिंग करते हैं, ट्रेडिंग को सीखना चाहते हैं और साथ में स्टॉक्स रिलेटेड अपडेट्स रेगुलर पाना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मेरे फ्री टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा। बात करेंगे मल्टीपल शेयर्स की और सबसे पहली कंपनी आती है Crompton Greaves Consumer Electricals Limited. आज के दिन में दो सौ नवासी रुपये अस्सी पैसे पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है और पाँच दिन की अगर मैं बात करूँ इस कंपनी की तो ढाई परसेंट के आसपास की तेजी बीते पाँच दिनों में देखने को मिली है। एक महीने में ये स्टॉक ऑलमोस्ट साढ़े तीन परसेंट तक करेक्ट हुआ है, जबकि छः महीने की अगर मैं बात करूं तो कॉन्सोलिडेट करता ही नजर आ रहा है बीते छः महीने से। और एक साल की बात करें तो ढाई परसेंट की करेक्शन है, जबकि मैक्सिमम रिटर्न्स अगर हम देखें इस कंपनी के तो ओवरऑल 113 परसेंट के रिटर्न्स जो है ये कंपनी इन्वेस्टर्स को बनाकर दे चुकी है। आज के दिन में काफ़ी पॉजिटिव अपडेट इस कंपनी के रिगार्डिंग निकल कर आया, जिसकी वजह से स्टॉक में फर्दर जो है पॉजिटिव मोमेंटम आने की संभावनाएं और बढ़ गई हैं। अपडेट की बात करें तो mid cap stock to buy now for an upside of 30% are you holding it. और आज का ही 20 फरवरी का ही ये अपडेट है। Post quarter three results, various brokerage have come up with the target price on the stock of various companies, discounting potential financial performance, synergies and many more. ऐसे में बात करें अगर Crompton Greaves and Consumer Electricals Limited की with market of 18,570 crore, the stocks of the Crompton Greaves Electrical Limited started the trading session on Tuesday at 289 and currently traded at 290 पे जो है स्टॉक दो सौ नब्बे रुपए की रेंज में जो है स्टॉक ये फिलहाल ट्रेड करता नजर आ रहा है। Having a glance at the financials of the company, the prime indicators of the business such as operating revenue as well as after-tax profit showed a dip in numbers. The former fell from 1782 crore during the quarter uh, to rupees 1690 crore during the December quarter. As a result जो है annual performance जो है वो भी profitability uh, देखने को मिल रही है। और on the contrary अगर बात करें HDFC Securities, one of the well-known brokerage based in India, gave a buy recommendation on the stock of the Crompton Greaves Consumer Electricals Limited with a target price of 375 with an potential upside of 29.3%. तो यहाँ पे HDFC Securities की तरफ से क्रॉम्पटन ग्रीव्स के लिए 30% अपसाइड तक के लेवल्स जो हैं अपसाइड के देखने को मिल सकते हैं। पोर्टफोलियो की बात करें तो क्रॉम्पटन ग्रीव्स जो है one of the leading consumer company in India with 75 plus years old brand legacy और it has it is an independent company under professional managements and have two business segments. Market cap अट्ठारह हज़ार पाँच सौ बावन करोड़ का, बानवे करोड़ का और 52 वीक हाई से 11% की करेक्शन है। लास्ट के छह महीने में 5% नेगेटिव रिटर्न्स हैं, जबकि रिटर्न ऑन कैपिटल देखें आप, रिटर्न ऑन इक्विटी देखें तो काफ़ी शानदार देखने को मिल रहा है। और 50 days and 200 days moving average से बिलो ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है और यानी कि एक अंडर वैल्यूड स्टॉक है और इसी वजह से HDFC Securities की तरफ से 30% अपसाइड तक के लेवल्स क्रॉम्पटन ग्रीव इस कंपनी के अंदर देखने को मिल सकते हैं। दिसंबर क्वार्टर के अंदर कंपनी का प्रॉफिट 150 सीआर के आसपास रहा, जो कि ईयरली बेसिस पे ऑलमोस्ट पिछले क्वार्टर्स के हिसाब से ही देखने को मिला है as equal to previous year quarter three numbers. और बैलेंस शीट की बात करें, रिजर्व है 2600 करोड़ के और कर्जा मात्र 1000 करोड़ के आसपास का है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें, प्रमोटर्स की होल्डिंग नहीं है, एफ की होल्डिंग और डी की होल्डिंग इस कंपनी में सबसे ज़्यादा है, 35.58% एंड 47.75%। पब्लिक की होल्डिंग 16.42% इस कंपनी के अंदर देखने को मिल जाती है। नेक्स्ट स्टॉक की बात करें तो द्रोणाचार्य एरियल इनोवेशंस, ये कंपनी जो है ड्रोन सेक्टर के अंदर काम करती नजर आ रही है और अभी के टाइम पे स्टॉक में ढाई परसेंट के आसपास की तेजी देखने को मिल रही है, एक सौ बयासी रुपए के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है। बीते पाँच दिन की बात करें तो पाँच परसेंट की रिटर्न्स सामने हैं और एक महीने में चार परसेंट की करेक्शन। छः महीने की बात करें तो बीस परसेंट के रिटर्न्स निकाल कर दिए, जबकि एक साल में आठ परसेंट के रिटर्न्स हैं। और मैक्सिमम रिटर्न्स की बात करें तो ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट के रिटर्न्स, क्योंकि लिस्टिंग जो है इस कंपनी की ऑलमोस्ट आपको 23 दिसंबर 2022 के आसपास देखने को मिली थी और एक साल में ऑलमोस्ट 70% के आसपास के रिटर्न्स ये कंपनी बनाकर दे चुकी है। पॉजिटिव अपडेट की बात करें तो drone stock jump 3% after company announces acquisition of Aerophile Academy. और कंपनी ने यहाँ पे एरोफाइल एकेडमी का एक्विजिशन करने के रिगार्डिंग अनाउंसमेंट दे दी है, जिसकी वजह से स्टॉक में पॉजिटिव मोमेंटम बना हुआ है। Such a positive momentum in the share price was observed after the company in exchange filing announced that it had signed a term sheet to acquire a 76% stake in Aerophile Academy Private Limited, a prominent DGCA certified drone pilot training center in South India. और इसकी वजह से द्रोणाचार्य एरियल इनोवेशन के अंदर SHORT TERM में हमें एक अच्छी रिकवरी जरूर देखने को मिल सकती है। Furthermore, this strategic move marks Dronacharya's foray into South India's drone pilot training landscape. With this engagement, the company aims to extend its influence beyond its existing shared stronghold in Central, North and West India, establishing a formidable footprint in the variant South Indian market. तो ड्रोन सेक्टर की अगर आपको पता हो कि ड्रोन सेक्टर की जो डिमांड है वो लगातार इंक्रीज होती जा रही है, जिसमें अपोलो माइक्रो सिस्टम्स, बाकी और भी जितनी भी एरियल सेक्टर के अंदर काम करती नजर आ रही हैं, जिनका मेन इंपैक्ट, अ, जो है डिफेंस सेक्टर को पुश करने का, और ऐसे में इस कंपनी के अंदर भी हमें SHORT TERM में एक अच्छी रैली देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट स्टॉक की बात करें जो कि हमारी लिस्ट में आता है जेएसडब्ल्यू इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड। आज के दिन में तीन परसेंट के आसपास की तेजी, दो सौ चालीस रुपए के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है। बीते पांच दिनों में बारह परसेंट के आसपास की तेजी है और एक महीने में ऑलमोस्ट सोलह परसेंट के रिटर्न्स बनाकर दे चुका है। छह महीने की बात करें तो पचास परसेंट के रिटर्न्स हैं और एक साल में भी बावन परसेंट के आसपास के रिटर्न्स हैं, जबकि मैक्सिमम रिटर्न्स देखें आप इस कंपनी के तो लिस्टिंग जो थी छह अक्टूबर 2023 को वन सेवेंटी वन पे स्टॉक लिस्ट हुआ था और वहां से लेकर चालीस परसेंट के ओवरऑल रिटर्न्स हैं। हालांकि अभी जो है बीते पांच दिनों में ऑलमोस्ट बारह से तेरह परसेंट के आसपास के रिटर्न्स स्टॉक ने बनाकर दिए और आज के दिन में काफी पॉजिटिव अपडेट इस कंपनी के रिगार्डिंग देखने को मिल रहा है। अपडेट की बात करें तो infra stock jump four percent after receiving an order from जवाहरलाल नेहरू पोर्ट अथॉरिटी, तो कंपनी को जवाहरलाल नेहरू पोर्ट अथॉरिटी की तरफ से एक ऑर्डर मिलता नजर आ रहा है, जिसकी वजह से स्टॉक में तेजी देखने को मिल रही है। और कंपनी का नाम है JSW infrastructure limited has received a letter of intent from Jawaharlal Nehru Port Authority for the equipping, operation, maintenance and transfer of additional liquid cargo berths LB3 and LB4 at Jawaharlal Nehru Port through public-private partnership mode. The concession agreement is to be signed within 30 days of the issue of the letter of intent. तो ऐसे में इस स्टॉक के अंदर फर्दर जो है हमें 12 से 13 परसेंट के आसपास तक की रैली और भी SHORT TERM के अंदर देखने को मिल सकती है। मार्केट कैप की बात करें तो 50,000 करोड़ का मार्केट कैप, जेएसडब्ल्यू ग्रुप की कंपनी, रिटर्न कैपिटल 16% है, रिटर्न ऑन इक्विटी 20% का है और 52 वीक हाई से 3% के आसपास की करेक्शन में है और जस्ट 50 डेज मूविंग एवरेज के आसपास से ही जो है एक ब्रेकआउट देखने को मिला है स्टॉक के अंदर। दिसंबर क्वार्टर के अंदर कंपनी का प्रॉफिट आप देख सकते हैं 480 करोड़ है, जो कि क्वार्टरली और ईयरली दोनों ही जगह पे इंप्रूव होता नजर आया। तो काफ़ी अच्छे नंबर्स जो हैं क्वार्टर थ्री के अंदर कंपनी ने पेश किए थे। और कैश फ्रॉम अगर ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ देखें तो मार्च 2023 के अंदर 1797 करोड़ का देखने को मिला था और नेट कैश फ्लो जो है 90 सीआर के आसपास का देखने को मिला है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें, प्रमोटर्स की होल्डिंग है 85.61, एफआईज का स्टेक 2.43, डीआई का 4.08 और पब्लिक के पास 5.20% स्टेक है इस कंपनी के अंदर। तो SHORT TERM में एक अच्छी रिकवरी जो है जेएसडब्ल्यू इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर देखने को मिल सकती है, क्योंकि काफ़ी बड़ा पॉजिटिव अपडेट जो है स्टॉक को काफ़ी हद तक पुश करता नजर आ सकता है। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा और अभी तक आपने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।